हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं रोटी का बिल्कुल नया नाश्ता। ये आप नाश्ता कभी नहीं खाए होंगे, एक बार ज़रूर देखना। इसके लिए हमने लिया है चार पांच रोटी। आपके घर में जो बची हुई रोटी होती है आप उसी का बना सकती हैं, या तो आपका खाने का मन हो तो ताज़ी रोटी का बनाएं। इसके लिए हमने लिया एक कढ़ाई, इसमें हम डालेंगे तीन चार चम्मच देसी घी। आप चाहे तो घी के जगह रिफाइन ऑयल भी ले सकती हैं। और इसी घी में हम घी को गर्म हो जाने के बाद रोटी को फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से पलटते हुए रोटी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि रोटी जो है थोड़ा कुरकुरा सा बन जाए। देखिए बिल्कुल रोटी फूल चुकी है और इसी तरह हम इसे फ्राई कर लेंगे कुरकुरा होने तक। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए इस रोटी के फ्राई करके खाने के बाद आप मालपुआ भी खाना भूल जाएंगी। इसी तरह देखिए हमने सारी रोटी को फ्राई कर लिया है। अब हम उसी कढ़ाई में घी को निकाल देंगे और डालेंगे इसमें चीनी। चीनी हमने बड़े वाले चम्मच से दो ढाई चम्मच लिया है। एक खाने वाले चम्मच से चार पाँच चम्मच होगी चीनी। आप अपने रोटी के अनुसार ले लें। हमारी रोटी चार पाँच है इसलिए हमने चार पाँच चीनी चार पाँच ही चम्मच चीनी ली है। देखिए चीनी को हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे मेल्ट होने देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देंगे। चीनी का हमें कोई ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। इसको हम मीडियम फ्लेम पे पहले थोड़ी देर तक पकाएंगे और इसे चलाते रहेंगे। इसे पकाते हुए हम देखते जाएंगे कि इसमें कब तार बन रहा है। हमें सिर्फ इसका एक तार बनाना है चीनी का। आप थोड़ी थोड़ी देर पे इसे चेक करते रहें कि देखिए चीनी कब पकने के बाद थोड़ी देर बाद इसमें तार जो है इजली बनने लगता है। इसकी यही पहचान होती है। देखिए हाथों पे लेकर देखते रहें। देखिए अभी तार जो है नहीं बन रहा है, बिल्कुल भी नहीं बन रहा है। इसका मतलब कि अभी चीनी में पानी बहुत ज़्यादा है। देखिए थोड़ी देर बाद फिर से हमने चेक किया है। अब देखिए हल्का हल्का जो है इसका तार बन रहा है। देखिए एक तार हमारा बिल्कुल बनने लगा है। अब हम चीनी को इसे गैस का फ्लेम थोड़ा सा तेज़ करके और जो हमने रोटी को फ्राई करके रखा है, गैस का फ्लेम तेज़ क्यों करेंगे कि ताकि हमारी चीनी जो है एक ही रोटी में सब न चिपट जाए। गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ रहेगा तो ये चीनी जो है हल्का रोटी पे हल्का कोट होगी, नहीं तो आप मीडियम कर देंगी तो ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मोटी लेयर जो है रोटी पे कोट हो जाएगा।
आप एक रोटी को एक चिमटे से पकड़िए और दोनों तरफ़ से सीरे में जो चाशनी है उसमें डुबोइए और उसका एक्स्ट्रा जो है सब इसी में पहले निचोड़ दें, बाकी इसे रोटी को हटाकर रख दें। इसी तरह सभी रोटियों को गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ ही रखिएगा, नहीं तो चीनी बिल्कुल सूख जाएगी और आपकी एक ही रोटी में सारी मोटी सी लेयर लग जाएगी, बाकी रोटियाँ सब वैसे ही रह जाएगी। देखिए, गैस का फ्लेम तेज़ रहेगा तो ये पतली पतली लेयर जो है रोटी में लगेगी। ये इसी तरह सभी रोटियों को हम सीरे में कोट कर लेंगे और इसे एक बार बनाकर ज़रूर खाना। वीडियो देख के लाइक कर देना और बनाकर खाने के बाद आना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा ये, एक बार ज़रूर बनाकर खाना। हम बची हुई रोटियों का बहुत अच्छा तरीका है यूज़ करने का। देखिए, इसी तरह हम सारी रोटियों को कोट करके रख लिए हैं। अब हम दिखाते हैं इसको। देखिए, अभी जो है बहुत गर्म है, इसलिए इसका सिरा जो है सब अलग-अलग लग रहा है। ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो ये खाजे के रूप में हो जाएगी रोटी और सारा इसमें जो इसकी चाशनी लगी है सब चिपट जाएगी इसी में। ऐसे इसमें चिपचिपापन नहीं रहेगा, सब सूख जाएगा। देखिए, सारी रोटी को हमने बना लिया है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।